नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका Gyan Ganga Ayurveda classes में। Myself doctor Anil Kumar Patel, MD Ayurveda, Rachana Sharir, assistant professor, SAS Ayurvedic medical college, Harhua, Varanasi. आज हम लोग मर्म शारीर के अंतर्गत जो है पृष्ठगत मर्मों की बात करेंगे। तो पृष्ठगत मर्मों का जो शरीर में लोकेशन है, स्थिति है, उसके बारे में बात करेंगे। तो देखेंगे कि पृष्ठगत मर्मों की संख्या हम लोगों ने देखा था, पृष्ठगत मर्म किसके अंतर्गत काउंट होते हैं, मध्य शरीर या अंतराधि के अंतर्गत आते हैं। हम लोगों ने मध्य शरीर के अंतर्गत तीन कैटेगरी किया था। पहला उदर के मर्म जिसकी संख्या तीन थी, दूसरा जो है उरस के मर्म जिसकी संख्या नौ थी। तो उदर और उरस के मर्म हम लोगों ने एक साथ पढ़ा, उदर उरसो मर्माणी के नाम से उसकी संख्या नौ तीन बारह हो गई थी। अब यहाँ पर पृष्ठगत मर्मों की संख्या अलग से पढ़ रहे हैं क्योंकि इसकी संख्या होती है चौदह होती है। तो टोटल जो मध्य शरीर के मर्म होते हैं छब्बीस होते हैं। हम लोगों ने उदर अर्थात एब्डोमेन और पेल्विक एक साथ मिला के पढ़ा था और उरस और अर्थात थोरेसिक कैविटी को दोनों को मिला के पढ़ा था, तो वहाँ पर संख्या बारह थी। बारह प्लस चौदह छब्बीस हो जाएगा। तो इस तरह से मध्य शरीर के मर्म छब्बीस कंप्लीट हो जाएंगे आज। तो आइए देखते हैं इसमें जो चौदह मर्म होते हैं, यहाँ पर जो संख्या है देखेंगे कटिक तरुण है एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो संख्या सात है बट टोटल नंबर चौदह है। इसका मतलब प्रत्येक मर्म की संख्या दो दो बताई गई है, मीन्स शरीर में दोनों साइड में उभयता पाई जाती है, बाइलेटरल मर्म की स्थिति होती है। इसलिए यहाँ पर हमें सिर्फ नाम याद करना है सात, बट मर्मों की संख्या टोटल कितनी है चौदह। तो नाम याद करने हैं सात, अर्थात कटिक तरुण, कटिक तरुण, कुकुंदर, नितंब, पार्श्वसंधि, बृहति, अंशफलक और अंश, ये सात नाम याद कर लेने हैं तो हम लोग को याद, सात नाम याद हो जाएंगे। तो कहीं ना कहीं मध्य शरीर अर्थात पृष्ठ के मर्म हम लोग को याद हो जाएंगे। तो आइए समझने की कोशिश करते हैं कि इनकी एग्जैक्ट लोकेशन जो सुश्रुत ने बताई है अकॉर्डिंग टू जो है मानव शरीर में, उसके बारे में देखते हैं। तो यहाँ देखते हैं कटिक तरुण, कटिक तरुण के बारे में देखते हैं। तत्र पृष्ठ वंश उभयतः, तो पृष्ठ वंश की बात कर रहा है, पृष्ठ वंश के दोनों ओर। पृष्ठ वंश मीन्स होता है वर्टिब्रल कॉलम, पृष्ठवंश का मतलब होता है बैक साइड में क्या होता है, वर्टिब्रल कॉलम होता है। तो बैक साइड में जो है ये हम लोगों ने डायग्राम बनाया है, वर्टिब्रल कॉलम होता है। तो पृष्ठवंश उभयतम, पृष्ठवंश उभयतम प्रतिश्रोणी कांडम अस्थिरी, तो पृष्ठवंश अर्थात वर्टिब्रल कॉलम के दोनों ओर श्रोणी कांडम, श्रोणी कांड बोलते हैं एला ऑफ इलियम। तो हम लोगों ने बात किया था जब इस पर्टिकुलर रीजन में बात करेंगे, हिप जॉइंट की बात करते हैं, हिप बोन की बात करते हैं, तो हिप बोन मेनली तीन बोन से मिलकर बना होता है। ऊपर की तरफ जो सुपीरियर होता है वो इलियम होता है, और जो इन्फीरियर में दो कंडीशन होती है, एंट्रो इन्फीरियर और, और पोस्ट्रो इन्फीरियर। तो एंट्रो इन्फीरियर मतलब आगे और नीचे प्यूबिस होता है, और पीछे और नीचे होता है इस्चियम होता है। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं कि श्रोणी कांडम अस्थिनी, तो श्रोणी कांड अस्थि किसे कहते हैं, एला ऑफ इलियम। श्रोणी कांड अस्थिनी एला ऑफ इलियम, इलियम का एक पार्ट होता है एला, विंग लाइक स्ट्रक्चर होता है, that is called ala. Ala मतलब विंग लाइक स्ट्रक्चर। तो यहाँ कह रहा है पृष्ठवंश के दोनों ओर श्रोणी कांड अस्थि के उभयत एक तरह से स्थान पर ये पाया जाता है कटिक तरुण। तो इसका मतलब देखेंगे कि ये एग्जैक्ट क्या कह रहा है कि ये इसकी स्थिति यहाँ पर ये बताई गई है। तो यहाँ पर हम लोग ने बैक में डायग्राम बनाया है, ये पार्श्व का डायग्राम बनाया है क्योंकि पार्श्व के मर्म की बात कर रहे हैं। यहाँ पर हम एग्जैक्ट बोन को नहीं दिखा सकते हैं, लेकिन हम शरीर में मर्म को इंडिकेट कर सकते हैं कि इस जगह पे ए, एला ऑफ इलियम की स्थिति है, अर्थात इसको कोरिलेट किससे किया गया है, कटिक तरुण को सियाटिक नॉच से, ग्रेट एक तरह से greater and lesser sciatic notch की बात बात कर रहा है। जो कटिक तरुण को हम लोग कोरिलेट करते हैं पर्टिकुलर किस मर्म से कोरिलेट करते हैं, तो वहाँ जो स्ट्रक्चर्स पाया जाता है that is called greater and lesser sciatic notch. तो आप लोग जब हिप बोन की एनाटॉमी पढ़ेंगे तो वहाँ पर इलियम में पाएंगे कि greater and lesser sciatic notch, तो हिप बोन के इलियम और प्यूबिस में। तो इस तरह से हम लोग पाते हैं कि greater and lesser sciatic notch, तो इलियम और इस्चियम में पाएंगे, ठीक है। फिर देखते हैं यहाँ पर कि दूसरा पॉइंट है कि इसका जो इस पर अगर आघात होता है तो क्या होता है, शोणित क्षयात। आघात होने पर रक्त का क्षय होगा, रक्त का क्षय होगा तो क्या होगा कि लोग उसका कलर डाउन हो जाएगा, पांडुता आएगी अर्थात एनिमिक हो जाएगा। एनिमिक हो जाएगा तो कहने के कलर जो है डिफरेंट हो जाएगा, विवर्ड हो जाएगा, मीन्स जो नॉर्मल कलर था वो चेंज हो गया, विवर्ड हो गया। साथ ही साथ हीन रूप हो, व्यक्ति का जो रूप होता है वो बिल्कुल गिरा गिरा सा रहता है, मुरझाया सा रहता है, हीन रूप, और लास्ट में मृत्यु हो जाती है। तो इस तरह से उन्होंने कटिक तरुण को एक्सप्लेन किया है। तो यहाँ पर देख रहे हो एक नंबर हम लोगों ने सबसे पहले कटिक तरुण को एक्सप्लेन किया। हम लोग नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पर हम देखा है एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, छह नंबर, सात नंबर, टोटल सात है, प्रत्येक जो है दो दो है, इसलिए इसकी संख्या चौदह हो जाती है। फिर देखेंगे दूसरा जो मर्म है कुकुंदर। कुकुंदर मर्म हम लोग देखते हैं, कुकुंदर मर्म क्या है कि पार्श्व पार, पार्श्व पार्श्वयो जघन जघन बहिर्भागे, तो जघन प्रदेश की बात करता है, पार्श्व अर्थात लेटरल, पार्श्व मीन्स होता है लेटरल एस्पेक्ट, पार्श्व का मतलब होता है दोनों साइड के लेटरल साइड में। कह रहा है जघन, जघन का मतलब होता है जो जघन प्रदेश बोला जाता है उसको प्यूबिस बोला जाता है, प्यूबिक रीजन को, जो प्यूबिक रीजन को जघन प्रदेश बोला जाता है। बहिर्भागे मीन्स जघन प्यूबिक के बहिर्भाग में। तो हम लोग जब देखते हैं कि हिप बोन की एनाटॉमी देखते हैं तो उसमें जो आगे की तरफ इस तरह से प्यूबिक सिम्फाइसिस होता है, प्यूबिक सिम्फाइसिस दोनों बोन आप एक दूसरे से अटैच होते हैं, और ऊपर की तरफ इलियम होता है दोनों, और पीछे की तरफ इस्चियम होता है, पीछे की तरफ इस्चियम, आगे की तरफ प्यूबिस। तो ये जो पार्ट है ये प्यूबिक तरह से ये पार्ट रीजन कहलाता है जघन। इसके दोनों के पार्श्व में, मतलब इन दोनों के इधर साइड में क्या है, पार्श्व है, लेटरल एस्पेक्ट है। तो यहाँ देखेंगे ये लेटरल एस्पेक्ट है, और यहाँ बीचों बीच लेटरल एस्पेक्ट है, बीचों बीच क्या है, जघन अर्थात प्यूबिक सिम्फाइसिस है। इन प्यूबिक जघन अर्थात प्यूबिक और लेटरल के बीच की स्थिति बनती है आपकी एक तरह से पार्श्व जघन बहिर्भागे, मतलब जघन के बहिर्भाग में, जघन के बहिर्भाग में, तो पार्श्व अर्थात लेटरल, बॉडी के लेटरल, जघन भाग मीन्स प्यूबिक, प्यूबिक जो बोन है, प्यूबिक पार्ट है उसके और लेटरल जाएंगे दो, मतलब लेटरल और प्यूबिक बोन के दोनों लेटरल के बीच में जो स्थिति होगी, पृष्ठवंश उभय, पृष्ठवंश उभयतः मीन्स ये दोनों साइड में। फिर ये भी कह रहा है कि वर्टिब्रल कॉलम के दोनों साइड में, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक साइड में, वर्टिब्रल कॉलम के दोनों साइड में होता है। तो इस अगर कुकुंदर, इसको हम लोग कोरिलेट करते हैं इस्चियल ट्यूबरोसिटी से, इसको कोरिलेट करते हैं इस्चियल ट्यूबरोसिटी से। इस्चियल ट्यूबरोसिटी जो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर्स है वो किसका पार्ट है, इस्चियम बोन का पार्ट है। इस्चियम बोन में हम लोग पढ़ते हैं इस्चियल ट्यूबरोसिटी, तो वहां पर देखते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह से हाँ बोला गया है। फिर देखेंगे कि अगर इस पर्टिकुलर इस्चियल ट्यूबरोसिटी पे या कुकुंदर पे जब आघात होगा या मर्म पे आघात होगा तो क्या होगा, तत्र स्पर्श अज्ञानम, तो क्या होगा, स्पर्श अज्ञान मीन टच का सेंस या ज्ञान नहीं होगा। देखेंगे स्पर्श अज्ञानम, साथ ही साथ अधकाय चेष्टा उपघात, जो अधकाय, अधकाय का मतलब इसके जस्ट नीचे का जो पार्ट है अधकाय का लगा, शरीर का आधा हिस्सा मीन्स पैर का हिस्सा क्या होगा, उसके कोई भी चेष्टा नहीं होगी, गति नहीं होगी, कहीं ना कहीं पैरालाइज्ड की कंडीशन में जाएगा। तो ये कह रहा है कुकुंदर मतलब इस्चियल ट्यूबरोसिटी, और यहाँ पर जब भी आघात होगा तो स्पर्श ज्ञान का नाश होगा, और साथ ही साथ अधकाय चेष्टा उपघातस। इसको याद कैसे करते हैं, तो कुकुंदर को याद करते हैं कि छछुंदर से। जैसा कि जानते हैं कि छछुंदर या मोल जिसको बोलते हैं वो एक तरह से बहुत गंद गंदगी का प्रतीक होता है। तो कहते हैं ना बिल्कुल, अगर पहले तो आदमी जो उसको टच नहीं करना चाहता है, दूर, उसको बहुत गंदगी का स्वरूप मानता है, गंदगी का। तो यहाँ देखिए स्पर्श अज्ञान मीन्स पहले उसको टच नहीं करना चाहता है, स्पर्श का ज्ञान वो सोचता है कि जहाँ अगर छछुंदर आ गया तो उसका मतलब बहुत स्मेल गंदगी उसकी होती है, तो कहता है कि उसको दूर भगाओ। तो स्पर्श अज्ञान मीन्स स्पर्श उसका या फिर समथिंग स्मेल उसका न आए। दूसरा है अधकाय चेष्टापघातम, जनरली वो जमीन पर चलते रहते हैं तो पैर से टच हो जाते हैं, तो ऐसा कहते हैं कि पैर की तरफ मीन्स पूरा पैर चला जाता है उसमें, टच होने पर ऐसा मान लेते हैं कि पूरा पूरा पैर का चेष्टा नाश हो जाती है। तो इस तरह से याद हो जाता है। तीसरा देखेंगे यहाँ पर नितंब, नितंब एक मर्म है, नितंब मर्म है। तो देखेंगे यहाँ पर श्रोणित कांडयो, श्रोणी कांड बोलते हैं, एला ऑफ इलियम। तो हम लोगों ने देखा था श्रोणी कांड अर्थात एला ऑफ इलियम के ऊपर, श्रोणी कांडयो ऊपर, तो यहाँ देखेंगे श्रोणी, श्रोणित कांडयोर ऊपर, मीन श्रोणी कांड एला ऑफ इलियम के ऊपर की स्थिति बात कर रहे हैं। तो ये देखेंगे, ये दो नंबर क्या था आपका, कुकुंदर था। कुकुंदर को हम लोगों ने छछुंदर से याद कर लिया कि छछुंदर जब टच करते हैं तो स्पर्श का ज्ञान नहीं होता है, और साथ ही साथ जो है शरीर की जो अधकाय अर्थात पैर की जो गति होती है सब समाप्त हो जाती है, पैरालाइज हो जाता है। इसको याद कर छछुंदर इसलिए टच नहीं कराना चाहिए। तो तीसरे पॉइंट पे कह रहे हैं कि इसके जस्ट एबव, इसके जस्ट एबव देखेंगे तीसरा पॉइंट है, तो ये कह रहा है कि श्रोणी कांड ऊपरिय मीन्स एला ऑफ इलियम, तो एला ऑफ इलियम जो इलियम बोन के जस्ट एबव मीन हिप बोन के हम ऊपर की बात कर रहे हैं, तो एक तरह से एला ऑफ इलियम जस्ट उसके पास में कह रहा है ऊपर, यह मतलब उसके एला ऑफ इलियम अर्थात इलियम के ऊपर वाली पार्ट में, जैसे हम लोग बात करते हैं कि इस तरह से ये पार्ट होता है एक तरह से इलियक क्रेस्ट, ये पार्ट होता है इलियक क्रेस्ट, तो इस रीजन के आसपास की बात कर रहा है, एला ऑफ इलियम की बात कर रहा है। इसके ऊपर क्या होता है, जस्ट एला ऑफ इलियम के जस्ट ऊपर क्या होता है, आच्छादन, मतलब ये मर्म आच्छादित होता है। पार्श्व अंतर प्रतिबद्धे, पार्श्व अंतर प्रतिबद्धे मीन्स कि एला ऑफ इलियम और पार्श्व, एला ऑफ इलियम और पार्श्व, देखेंगे पार्श्व दोनों का लेटरल साइड, इन दोनों के बीच में क्या होता है, ये तीसरे नंबर की जो मर्म है नितंब मर्म होती है। अगर देखेंगे नितंब मर्म पर अगर आघात होता है तो क्या होता है, तत्र अध काय शोषे। तो यहाँ पर देखेंगे कुकुंदर में क्या था, अध काय चेष्टा नाश हो रहा था, लेकिन यहाँ पर नितंब में क्या हो रहा है, अध काय शोषे, अध काय शोषे मीन्स शरीर का आधा हिस्सा सूख जाएगा। यहाँ पर सिर्फ चेष्टा का नाश हो रहा था, बट यहाँ पर नितंब में अगर आघात होगा तो अधकाय शोषे, सेम उसी जगह पे पूरा पूरा सूख जाएगा। अधकाय शोषे दौर्बल्याच मरणम, और दुर्बलता आ जाएगी और मरण निश्चित है, मृत्यु हो जाएगा। फिर देखेंगे चौथे नंबर पे, देखेंगे चौथे नंबर पे कह रहा है पार्श्व संधि। पार्श्व संधि, तो पार्श्व का मतलब होता है लेटरल साइड में ही हो गया। अब देखेंगे पार्श्व संधि एग्जैक्ट मर्म कौन सा है, तो यहाँ देखेंगे अधकाय, अध पार्श्व अंतर प्रतिबद्धो, अध किसके अध, नीचे किसके, पार्श्व अंतर, पार्श्व अंतर मतलब कि जो लेटर, जैसे इस अगर यहाँ से लेकर यहाँ तक बात करेंगे तो पूरा पूरा पार्श्व कहलाता है, यहाँ से लेकर यहाँ तक लेटरल एस्पेक्ट कहलाता है। तो लेकिन इसमें भी थोड़ा सा नीचे साइड में, ऐसा नहीं कि पार्श्व के लेटरल एस्पेक्ट के ऊपर नहीं, नीचे साइड में देखेंगे चौथे नंबर की बात कर रहे हैं, पार्श्व में है बट लेटरल साइड में है, लेकिन क्या कर रहा है कि पार्श्व प्रतिबद्धो जघन पार्श्व, मीन्स जघन के पार्श्व, जघन की बात हम लोग कहते हैं प्यूबिक, तो प्यूबिक जो बोन होता है, प्यूबिक बोन बिल्कुल लगभग बीचों बीच होता है, और प्यूबिक बोन का मान लीजिए हम इधर इसका लेटरल बॉडी का लेटरल पार्ट है, ये बीचों बीच प्यूबिक का लेफ्ट साइड, मतलब ये लेफ्ट साइड का पार्ट है, तो ये यहाँ इसके पार्श्व में और इसके पार्श्व के दोनों के बीच में, मीन्स इसके पार्श्व ये पॉइंट और ये लेटरल एस्पेक्ट के दोनों के बीच में ये पॉइंट स्थिति होती है दोनों साइड में आपके पार्श्व संधि की। जघन पार्श्व मध्य यो उस्ति ऊर्ध्वम च, तो ये स्थिति बताई गई है। एक एग्जैक्ट ये जो रचना बताती है वो रचना है कॉमन इलियक वेसल्स। तो यहाँ से कॉमन इलियक वेसल्स पास होती है, जिसकी वजह से क्या होता है, लोहित पूर्ण कोष्ठया, मीन्स लोहित पूर्ण कोष्ठया रक्त से कोष्ठ भर जाता है। फिर देखेंगे पांचवें नंबर पे बृहति है, तो बृहति देखेंगे चौथे नंबर पे यहाँ बता था, पांचवें नंबर पे कहीं ना कहीं जो एक, एक तरह से स्कैपुला बोन के जो लोअर एंगल होता है उसके बिलो स्थिति बात कर रहे हैं पांचवें नंबर। तो बृहति अर्थात स्तन मूल, स्तन मूलाद रिजु उभयतर, तो स्तन मूल की स्थिति हम लोगों ने देखा था, स्तन मूल जो हम लोगों ने उरस के मर्मों में देखा था, स्तन मूल संख्या दो थी, अर्थात स्तन के दो अंगुल नीचे, दोनों साइड में स्तन के दो अंगुल नीचे हम लोगों ने बात किया था स्तन मूल की। तो हम लोग कहा था स्तन मूल रूट हमेशा नीचे रहता है, लोहित ऊपर रहता है। तो यहाँ पर देखेंगे जो इस रीजन में स्तन है और इसके जस्ट नीचे क्या है, स्तन मूल के नीचे लेकिन सीधे, रिजु मीन्स होता है सीधे, मीन्स इस रीजन में अगर सिंपली हम आगे की तरफ क्या है, स्तन है, तो आगे की तरफ इस रीजन में क्या है, स्तन है, लेकिन इसके नीचे, लेकिन सीधे, इसके नीचे बट सीधे क्या है, एक तरह से आपका यह है बृहति स्तन मूल रिजु। रिजु मीन्स होता है सीधी, तो स्तन मूल के नीचे सीधे, लेकिन नीचे है सीधे, उभयता दोनों साइड में क्या, पृष्ठवंशस्य, पृष्ठवंश, पृष्ठवंश मतलब वर्टिब्रल कॉलम के उभयता, वर्टिब्रल कॉलम के दोनों ओर जो होता है एक मर्म होता है, that is called बृहति। तो वर्टिब्रल कॉलम के दोनों ओर, लेकिन एग्जैक्ट स्थिति क्या है, स्तन मूल के अध, स्तन मूल जो है उसके अध, उसके नीचे क्या होता है आपका बृहति मर्म होता है। इस पर अगर आघात होता है तो बृहति मर्म को कोरिलेट किसे कहते हैं, यहाँ पर एक स्ट्रक्चर पास होती है, that is called subscapular and transverse cervical artery, subscapular artery and transverse cervical artery के नाम से यहाँ पर स्ट्रक्चर पास होती है, that is called बृहति मर्म। तो बृहति मर्म पे अगर आघात होगा तो शोणित अति प्रवृत्ति, रक्त की बहुत ज़्यादा प्रवृत्ति होगी और मृत्यु होगी, रक्त बहुत ज़्यादा निकलेगा तो व्यक्ति शॉक में जाएगा और मृत्यु निश्चित है। फिर देखेंगे छठे नंबर पे, तो पांचवा नंबर ये हो गया, कहीं ना कहीं ये पॉइंट है। तो हम लोग देखते हैं कि ये पोस्टीरियर साइड से ऐसा लगता है कि स्कैपुला के इंफीरियर एंगल के जस्ट बिलो है, बट एग्जैक्ट एनाटॉमी क्या बताया गया है, स्तन मूल के अध रिजु अर्थात सीधी रेखा में उसके नीचे बिल्कुल सीधे नीचे आएंगे, दो पृष्ठवंश के दोनों साइड में आपकी बृहति मर्म की स्थिति है। फिर देखेंगे अंश फलक, अंश फलक तो है पृष्ठो ऊपरी, पृष्ठ प्रदेश में ऊपर, अंश फलक मतलब पृष्ठ प्रदेश, ये पूरा पूरा पृष्ठ प्रदेश कहलाता है, लेकिन ऊपर की तरफ पीठ, इसको तो पीठ बोलते हैं पृष्ठ प्रदेश, लेकिन इसमें पृष्ठो ऊपरी, तो ये वाला रीजन पृष्ठो ऊपरी है, पृष्ठो ऊपरी अर्थात पृष्ठ प्रदेश में ऊपर की तरफ पृष्ठवंश उभयतः, तो इसका मतलब हर एक श्लोक में उभयतः आएगा, पृष्ठवंश के दोनों ओर पृष्ठवंश उभयतः। त्रिक संबंधे, त्रिक रीजन क्या होता है इसको जान लेते हैं। त्रिक रीजन एक्चुअली देखेंगे जहां पर ये दोनों आर्म और ये नेक का जो पार्ट जिस पर्टिकुलर रीजन में ये मिलता है उसको बोलते हैं त्रिक रीजन, इसको बोलते हैं त्रिक रीजन, एक तरह से इसको त्रिक रीजन बोलते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे ये जो है दोनों साइड में त्रिक रीजन से अटैच है, इसको बोलते हैं अंश फलक। तो अंश फलक को बोलते हैं एग्जैक्ट किस कौन सी रचना है, स्पाइन ऑफ स्कैपुला। तो देखेंगे स्कैपुला, इस यहाँ पर स्पाइन, इसका स्पाइन ऑफ स्कैपुला हम लोग देखते हैं कुछ इस तरह से रहता है, स्पाइन ऑफ स्कैपुला ये है, ठीक है, स्कैपुला रीजन पे ही स्पाइन ऑफ स्कैपुला की बात कर रहा है। तो यहाँ देखेंगे अगर अंश फलक पे अगर आघात होगा तो क्या होगा, बाहु शोष हो जाएगा। इस पे आघात होगा तो बाहु शोष हो जाएगा, मीन्स हाथ पैर जो हाथ होगा वो सूख जाएगा, बाहु शोष। तो इसको कोरिलेट किससे करते हैं, स्पाइन ऑफ स्कैपुला। इसका मतलब पर्टिकुलर नर्व या आर्टरी कोई ना कोई पास हो रही है जिसकी वजह से यहाँ पर उसकी जो ट्रांसपोर्ट है वो ब्रेक हो रहा है। फिर देखेंगे अंश, अंश को कोरिलेट करते हैं बाहु ऊर्ध्वम। बाहु ऊर्ध्वम मीन्स बाहु अर्थात दोनों साइड में बाहु है, इसके ऊपर की तरफ बाहु ऊर्ध्वम देखेंगे यहाँ पर अटैच हुआ है, इसके ऊर्ध्व पार्ट में बाहु ऊर्ध्वम ग्रीवा मध्य। बाहु ऊर्ध्वम है जिसका मतलब ऐसा नहीं कि बिल्कुल हम बाहु ऊर्ध्वम उसके यहाँ पर कर लेंगे, लेकिन ग्रीवा मध्य में ग्रीवा के ही तरफ, जैसे ग्रीवा है थोड़ा सा ग्रीवा मध्य, इसके मध्य रीजन में यहाँ ग्रीवा है तो ये लगभग ये इस तरह से ये लेते हुए यहाँ पर आ जाएगा, मतलब ग्रीवा के मध्य पार्ट से अटैच रहेगा। बाहु मध्यम, बाहु ऊर्ध्वम ग्रीवा मध्य अंशपीठ अर्थात ग्रेट आ, क्या करता है कि अंशपीठ का मतलब होता है ये होता है एक तरह से कैविटी, एक तरह से जो हिप बोन, एक तरह से यहाँ पर जो ज्वाइंट बनता है इसको बोलते हैं हम लोग, नाम थोड़ा सा मिस हो रहा है यहाँ पर, ग्लिनॉइड कैविटी, ठीक है ना। तो ये अंशपीठ किसको बोला गया है, ग्लिनॉइड कैविटी को। ग्लिनॉइड कैविटी और स्कंद में स्कंधा, तो ग्लिनॉइड कैविटी इसका मतलब जो हेड ऑफ ह्यूमरस होता है, head of humerus, head of humerus जो किस कहाँ अटैच होता है या आर्टिकुलेट करता है, ग्लिनॉइड कैविटी से जाके फिट होता है। ग्लिनॉइड कैविटी और कंधे को दो, दोनों को बांधे रखता है, इसका मतलब इसको हम लोग बोलते हैं कि coraco clavicular ligament, coraco clavicular ligament से कोरिलेट करते हैं अंश मर्म को। और देखेंगे इस पे आघात होगा तो स्तब्ध बाहुता होगा, मतलब कि जो बाहु है या दोनों हाथ है उसमें जकड़ाहट आ जाएगी, उसको बोलेंगे स्तब्ध बाहुता। इस तरह से हम लोग का पृष्ठ के मर्म हम लोग के समाप्त होते हैं। धन्यवाद।